Package, stage, जज, ब्रिज। वन साइड पर जो वर्ड्स हैं उन वर्ड्स में वर्ड के लास्ट में जा sound आया है और जा के sound से हमने जी ई बनाया है। पैकेज और स्टेज, इन वर्ड्स में वर्ड के लास्ट में जा sound आया है और जा के sound से हमने जी ई बनाया है। दूसरी साइड पर जो वर्ड्स हैं जज, ब्रिज, इन दोनों वर्ड्स में वर्ड के लास्ट में जा sound आया है और जा के sound से इन दोनों वर्ड्स में dge आया है। Hello guys and dear students, आज की Video main आपको यही btane wala hun कि वर्ड के लास्ट में जब जा sound aata है तो जा के sound से ge या dge कब आता है। तो चलिए Video शुरू करते हैं। लॉन्ग sound of vowels, vowels का लॉन्ग sound. ए, ए का sound जब ए हो, ई का sound ई, आई का sound आई, ओ का sound ओ, यू का sound you. जब ए का sound ए, जब ये सेम sound आते हैं तो ये ए ई आई ओ यू के लॉन्ग sound होते हैं। जब किसी वर्ड के लास्ट में लॉन्ग वॉवेल sound के बाद जा आएगा तो जा के sound से जी ई आएगा। अगर किसी वर्ड के लास्ट में लॉन्ग वॉवेल sound आ रहा है और उसके बाद जा, जा sound आ रहा है तो हम जा के sound से जी ई लगाते हैं। जैसे page, cage, sage, wage, huge, stage, village, package. इन सभी वर्ड्स में वर्ड के लास्ट में लॉन्ग sound के बाद जा sound आया है और जब भी किसी भी वर्ड के लास्ट में लॉन्ग sound के बाद जा sound आता है तो हम जा के sound से जी ई लगाते हैं। जब किसी वर्ड के लास्ट में कॉन्सोनेंट sound के बाद जा आए तो जा से जी ई आता है। अगर वर्ड के लास्ट में कॉन्सोनेंट sound के बाद भी जा sound आ रहा है तब भी हमें जा sound से जी ई लगाना है। जैसे range, large, verge, George, strange. इन सभी वर्ड्स में वर्ड के लास्ट में जा sound से पहले एक कॉन्सोनेंट का sound है और जब भी कॉन्सोनेंट का sound आता है और उसके बाद जा sound आता है तो हम जा के sound से जी ई लगाते हैं।
जब किसी वर्ड के लास्ट में शॉर्ट साउंड के बाद जा साउंड आए तो जा से dge आता है। अगर वर्ड के लास्ट में शॉर्ट साउंड के बाद जा साउंड आएगा तो हम जा के sound से dge लगाएंगे, ge नहीं लगाएंगे। जैसे जज, लेज, हेज, लॉज, एज, रिज, ब्रिज, फ्रिज। इन सभी वर्ड्स में वर्ड के लास्ट में शॉर्ट साउंड के बाद जा साउंड आया है और जब भी शॉर्ट साउंड के बाद लास्ट में शॉर्ट साउंड के बाद अगर जा का साउंड आएगा तो हम जा की आवाज़ में dge लगाएंगे।